दोस्तों किंग कोबरा दुनिया के सबसे जहरीले सापों में से एक हैं जो कि दक्षिन पूर्व एशिया, इंडोनेशिया और फिलिपीन्स में पाया जाता है किंग कोबरा का सोभाव थोड़ा शर्मीला होता है लेकिन जरूरत पढ़ने पर ये अपनी रक्षा खुद करता है और ज्यादतर दूसरे सापों को खाना पसंद करता है अगर बात करें इसकी लंबाई की तो एक समाने कोबरा की लंबाई 12-15 फीट के बीच होती है और इसका वजन लगबग 20 किलो के आसपास होता है इसके दांत आदा इंच लंबे होते हैं जो की खतरनाक जहर से भरे होते हैं ये कोबरा, खुले जंगलों, बास के खेतों और दलदल जैसे आवासों में रहना पसंद करते हैं इसके साथ ही ये अच्छे तैराग भी होते हैं जिसके कारण ये अक्सर पानी वाले इलाकों के पास मिल जाते हैं और अगर बात कर इसकी प्रजाती की तो इस दुनिया में इनकी बहुत सी प्रजातियां पाई जाती है लेकिन क्या आपको पता है कि इस कोबरा का जन्म कैसे होता है अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना लेकिन आगे बढ़ने से पहले कर आए हैं हमें उम्मीद है कि आप इस वीडियो को भी वैसा ही प्यार देंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों किंग कोबरा सभी प्रजातियों की तरह अपनी गर्दन के शेत्र में अपनी ग्रीवा पसलियों को चप्टा कर सकता है जिससे एक साप को अपने फन होने का एहसास होता है लेकिन ये कोबरा ऐसा तब करता है जब उसे किसी खत्रे का एहसास होता है इसके साथ ही इसके फण पर काले धबों का एक जोड़ा होता है जो उसके दुश्मन को ये सोचने पर मजबूर करता है कि ये इसकी आखे हैं जिससे उसका दुश्मन भी घबरा जाता है किंकोब्रा का जहर एक नियूरो टॉक्सिन है जो की तंत्री का तंत्र को प्रभावित करता है और पीडित के दिल के धड़कनों को रोक देता है इसकी आंकों के पीछे एक विशेश ग्रंथी है जिसकी मदद से ये जहर पैदा करता है और जब ये साप हमला करता है तो उसके दातों से जहर बहता है और उसके काटने वारी जगह में जहर घुश जाता है जिसके बाद इसका शिकार तेजी से निश्क्रिय होने लगता है दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि इस किंग कोबरा के आहर में दूसरे सांफ और छोटे स्तंधारी जीव शामिल होते हैं जिसे ये चबा नहीं सकते लेकिन अपने शिकार को पचाने के लिए अपने पेट में मोजूद शक्तिशाली एसिट का इस्तमाल करते हैं इस कोबरा के सिर्फ दो ही प्राकृतिक शिकारी हैं नेवला और मनुश्य क्योंकि कोबरा के दान छोटे होते हैं इसलिए कभी-कभी जल्दी से मारने के लिए दूसरे सापों के समान ही होता है लेकिन इसमें कुछ विशेश्चताएं होती है तो चलिए अब हम इनके जीवन चक्र के बारे में बात करते हैं दोस्तो मादा कोबरा आम तोर पर कई नरों के साथ मिलन की प्रक्रिया को अंजाम देती है जिसके परिणाम सरूप मिलन का मौसम समान्य से अधिक लंबा हो जाता है इसकी शुरुआत तब होती है जब वैस्क मादा वैस्क नर को आकरशित करने के लिए अपने फॉर्मोन के निशान छोड़ती है अधिकांश कोबरा की प्रजातियों में नर मादा को अपनी और अकरशित करने के लिए एक खास तरह का नाच करते हैं जिसमें सबसे बड़ा नर अकसर विजेता होता है एक बार मिलन शुरू होने के बाद नर्मादा को उत्तेजित करने के लिए उसके निचले हिस्से को अपने सर से रगड़ने की कोशिश करता है जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन कुछ मिंटो का होता है तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके नौ सफ़ता बाद ही मादा अंडे देने की अवस्था में आ जाती है और जैसे ही नौ हफ़तों का समय पूरा हो जाता है उसके बाद ये अंडे देना शुरू करती है जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये अपने अंडे दे रही है ये मादा हर साल 12-60 अंडे दे देती है जो प्रजाती के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है दोस्तों कई बार ये किंग कोबरा अपने अंडों के लिए पतियों का एक घोसला बनाती है जिसमें अंडे देने के बाद वो इन्हें पतियों से ढख देती है और उन अंडों को सेने के लिए उसके उपर लेड जाती है और कुछ किंग कोबरा अपने अंडे जमीन के बिल या फिर किसी प्राकरतिक आवरंड जैसे चटान के नीचे आधी जगों पर दे देते हैं तो जैसे ही ये अपने सारे अंडे दे देती है उसके बाद लगबग 45-80 दिनों तक ये अपने अंडों की सुरक्षा करती है और गर्मी पैदा करने के लिए अपने शरीर से कमपन पैदा करती है और जैसे ही अंडों से बच्चे निकलने वाले होते हैं उसके कुछ समय पहले ही मादा अपने घोसले को छोड़ देती है तो जैसे ही असी दिनों का समय पूरा हो जाता है उसके बाद अंडों से बच्चे निकलने शुरू होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये बच्चे निकल रहे हैं ये बच्चे बहुती छोटे होते हैं जिनका आकार इनकी प्रजाती पर निर्भर करता है अगर बात करें के आकार की तो इनका आकार लगबख 16 से 18 इंच के बीच होता है और जैसे ही ये अंडे से बाहर आ जाते हैं उसके बाद ही ये अपनी सुरक्षा करने में सक्षम होते हैं और अपने पहले दिन से ही अपने फन फैला कर हमला करने को तयार होते हैं और शायद यही कारण है कि इनकी मां इनके बाहर आने से पहले ही इने छोड़कर चली जाती है जिसके बार ये अपने जीवन सफर पर निकल पड़ते हैं और इस दोरान ये जंगल में मौजूद छोटे स्तंधारियों को खाकर अपना गुजारा कर लेते हैं और इस तरह ये चार से छे सालों में पूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं जिसके बाद इनकी लंबाई तीन से साथ फीट तक पहुँच जाती है लेकिन जो बड़े किंक ओबरा होते हैं उनकी लंबाई अठरा फीट तक भी हो सकती है और अगर बात कर इनके वजन की तो इनका वजन लगबग 20 किलो तक हो सकता है तो जैसे ही ये पूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं उसके बाद इनके भोजन में चूहे, पक्षी, अंडे और दूसरे अंडे सांप शामिल हो जाते हैं जिसके बाद इन्हें कई दिनों तक भोजन तलाश करने की जरूरत नहीं पड़ती और जैसे ही इनके मिलन का मौसम आता है उसके बाद ये अपने सांथी की तलाश कर मिलन की प्रक्रिया में भाग लेते हैं जिसके बाद एक बार फिर ये जीवन चक्र शुरू हो जाता है और अगर बात करें के जीवन काल की तो इस किंग कुबरा का जीवन काल तीस वर्षो का होता है जो विभेन प्रजाती की आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और इस तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आ रहे ही वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक को चेक कीजे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई